नमस्कार दोस्तों, काफ़ी दिनों के बाद मैं आपसे चर्चा कर रहा हूँ और इस वीडियो में अपन केवल दो बातों पे जिक्र करेंगे। छोटा सा वीडियो है, फालतू का बड़ा करने का कोई मकसद नहीं है। आप इतिहास देखेंगे तो अपन शायद पाँच छः महीने पहले ऐसी चर्चा की थी। इस वीडियो में एक तो अपन फर्स्ट ग्रेड Gk के लिए या सेकंड ग्रेड Gk के लिए कौन सी best book है अपने लिए, वो अपन चर्चा करेंगे। दूसरा, नई वैकेंसी का क्या स्टेटस है, इस पे अपन चर्चा करेंगे। छोटा सा वीडियो है, संक्षिप्त में बातें करेंगे। पहले अपन देख लेते हैं फर्स्ट ग्रेड Gk या सेकंड ग्रेड Gk के लिए पुस्तक। देखिए, आपका ये एग्ज़ाम करवाती है आरपीएससी। आरपीएससी मैं आपसे एक छोटा सा क्वेश्चन पूछ रहा हूँ। जैसे मान लो साहिब दीन, साहिब दीन का संबंध किस चित्रकला शैली से है? सीधा सा सिंपल सा क्वेश्चन है। या जैसे मान लो तारा बांती, तारा बांती टीले किस क्षेत्र में पाए जाते हैं, या बरखान जो आपने सुना होगा वो सबसे ज़्यादा किस क्षेत्र में मिलते हैं। इस तरह के क्वेश्चन कोई भी आप उठा लीजिए एग्ज़ाम का पेपर, उनमें आपको मिलेंगे और वो एग्ज़ाम में देने ज़रूरी होते हैं। वो एग्ज़ाम में देने ज़रूरी होते हैं। क्यों? क्योंकि एक पेपर को एवरेज देना होता है। कुछ क्वेश्चन हार्ड भी होते हैं, कुछ एवरेज भी होते हैं, कुछ बहुत इजी होते हैं। लेकिन होता क्या है कि अपन के वो क्वेश्चन अगर गलत हो जाते हैं तो जो एक रेंज होती है वो उस रेंज से अपन रह जाते हैं। और इसका कारण क्या है? इसका कारण ये है कि अपन ने निरंतर स्टडी नहीं की, उन चीज़ों को अच्छे से नहीं पढ़ा जो बहुत आसान थी, और वो चीज़ें कोई भी आप पुस्तक देखेंगे उनमें आपको अच्छे से मिल जाएगी। कुछ प्रश्न ऐसे होते हैं, जैसे अभी बीएसटीसी के एग्ज़ाम आपने देखा होगा, उसमें एक पूछा था कुंवारा किला के बारे में। कुंवारा किला आ, कुछ गाइडों में आपको ये चीज़ें नहीं मिलेंगी और शायद मेरे ख्याल से टीचर भी ऐसी चीज़ें नहीं करवाई होंगी। तो कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो मतलब कहीं मिलती नहीं है। कुछ जैसे आपने सुजस देखी होगी, सुजस पत्रिका जो आती है, करंट की जो चीज़ें रहती हैं, उनमें करंट को लेकर जो है वो अपने syllabus में अगर वो बिंदु रहता है तो उसको जोड़ के पूछ लिया जाता है, और वो चीज़ें अपन नहीं देखते हैं तो वो एग्ज़ाम में आती है। तो मेन कहने का मतलब ये है कि एक तो देखिए छः से दसवीं तक की जो एन सी ई आर टी है, ग्रेड थर्ड में कुछ क्वेश्चन ऐसे आए थे, हालांकि वो बोर्ड आपका R S R M S S भी करवाता है, लेकिन आप ध्यान रखिए ये पुस्तकें कम नहीं हैं, इनमें कई की ऐसी बातें हैं, डीपली क्वेश्चन वहाँ से बनता है, भूल जाते हैं वो क्वेश्चन। तो एक तो ये आधार है आपकी छः से दसवीं तक की एन सी ई आर टी, इनका कोई तोड़ नहीं है।
आपने देखा होगा नाथ पब्लिकेशन की बुक वर्तमान में ज़्यादा पढ़ी जा रही है। नौवीं और दसवीं की जो कला संस्कृति इतिहास की पुस्तक है वो इनके द्वारा लिखी गई है, मोहन जी भंवरिया, जो नाथ पब्लिकेशन की पुस्तकें आती हैं। तो इन किताबों की अहमियत बहुत अच्छी है। अगर आप सीरियसली चीज़ों को वन बाई वन आराम से चीज़ें पढ़ते हो तो। कोई भी एक गाइड, देखिए ये अपने syllabus में कई बिंदु ऐसे होते हैं जो ऑथेंटिक किताबों में आपको नहीं मिलेंगे। जैसे कक्षा छः से दसवीं तक का जो syllabus है उसमें शायद हो सकता है अपने आरपीएससी का सेकंड ग्रेड का फर्स्ट ग्रेड का syllabus है उसमें वो चीज़ें नहीं हो। तो इसलिए एक पुस्तक पनोरमा या सिखवाल या आपकी नाथ पब्लिकेशन की जो भी एक पुस्तक है वो आप ले सकते हैं। इसके बाद देखिएगा नंबर तीन पे है मुम्मल एग्ज़ाम रिव्यू। ये आपके करंट के लिए, करंट के लिए मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए करंट का एक अपने आप में बड़ा इंपॉर्टेंट रोल, और वो इसलिए रोल है क्योंकि उससे आपको आइडिया लगता है कि यार ये चीज़ें करंट में चल रही है, हो सकता है इससे रिलेवेंट चीज़ें जो syllabus से लिंक है वहाँ से क्वेश्चन उठ जाए। तो बड़ा महत्वपूर्ण रोल है, आठ से दस क्वेश्चन इंपॉर्टेंस है सेकंड ग्रेड में भी और ग्रेड फर्स्ट में भी। इसके लिए मैं कहूँगा मुमल भी ले सकते हैं, क्रोनोलॉजी भी आती है इसमें, तीन चार मंथ महीने की आती है मंथली, पूरे ईयर की भी आती है, तो ये आपके पास ज़रूर होनी चाहिए। जैसे अभी आपका जुलाई चल रहा है तो जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, इनका करंट आपको आना चाहिए, आपको देखना चाहिए। रोज़ करंट लेना, रोज़ करंट की क्लास पढ़ना आ, हो सकता है आपके लिए अच्छा हो, लेकिन उससे बेहतर आप मंथली करंट एक बार देख लीजिए। दो तीन महीने का मंथली करंट देखेंगे और उसके बाद तीन चार महीने का एक साथ मंथली करंट देखेंगे तो वो करंट आपका कब तैयार हो जाएगा आपको खुद पता नहीं लगेगा। हिंदी ग्रंथ अकादमी की पुस्तक एक प्रमाणिक पुस्तक मानी जाती है। पेपर सेटर के पास ये पुस्तकें होती हैं, वो कोई गाइड में देख के आपके क्वेश्चन नहीं बनाता। पेपर सेटर हमेशा previous year RPSC second grade का एग्ज़ाम करवाना है तो आरपीएससी सेकंड ग्रेड के आज तक कैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं वो उसके जहन में रहता है। हिंदी ग्रंथ अकादमी की प्रमाणिक पुस्तकें उसके पास रहती हैं। तो ये पुस्तक जो है हिंदी ग्रंथ अकादमी की, हालांकि पढ़ने में आपको थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन प्रमाणिक पुस्तक है। कई बार क्वेश्चन बहुत डेप्थ में आते हैं, मिलते नहीं हैं, वो यहाँ से होते हैं। अब जो पेपर सेटर है उसके पास प्रमाणिक पुस्तकों के नाम पे केवल हिंदी ग्रंथ अकादमी की किताबें हैं तो ये मिथक है, उनके पास तो बहुत सारी किताबें हैं, लेकिन अपन सारी तो नहीं ला सकते और लेके भी आए तो सारी पढ़ भी नहीं सकते। लेकिन हिंदी ग्रंथ अकादमी की किताबें जो हैं लगभग मैटर आ जाता है और अच्छी पुस्तकें और हर एग्ज़ाम को कवर कर जाती हैं।
ये चर्चा अपनी फर्स्ट ग्रेड या सेकंड ग्रेड Gk की पुस्तक के लिए थी, हो सकता है आपके विचार कुछ अलग हो। नई भर्तियों का स्टेटस क्या है? नई भर्ती इसमें आप देखेंगे तो मैं चर्चा करूंगा, एक तो फर्स्ट ग्रेड, एक आपकी सेकंड ग्रेड, एक आपकी 3rdgrade, रीट और एक आपकी लाइब्रेरियन। लाइब्रेरियन मोटा मोटी देखें फर्स्ट ग्रेड की सात से आठ हज़ार मिनिमम मैं चर्चा कर रहा हूँ, मिनिमम। इस बार जो है फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड इनकी भर्तियों के जो पद हैं वो चांसेस ज़्यादा हैं, पद ज़्यादा आने के चांसेस हैं। इस बार ग्रेड थर्ड के चांसेस कम हैं। सेकंड ग्रेड की चर्चा करें तो सेकंड ग्रेड में आपके मिनिमम नौ से दस हज़ार पोस्ट, नौ से दस हज़ार। 3rdgrade में ये मान के चलिए ग्यारह से पंद्रह, मैं ये मान रहा हूँ कि पंद्रह के आसपास तो पोस्ट आनी चाहिए, पंद्रह हज़ार के आसपास, पंद्रह हज़ार तो मान के चलिएगा इसमें, ग्यारह तो चलो छोड़ो, पंद्रह हज़ार तो मानिए। रीट पात्रता का एग्ज़ाम मैं इसलिए लिख रहा हूँ क्योंकि ये सबसे पहले होगा, सबसे पहले होगा। ये करवाना भी ज़रूरी होता है और इसमें गवर्नमेंट का खर्चा भी नहीं लगता है, एग्ज़ाम करवाने में नहीं, सैलरी देने में, क्योंकि पात्रता का एग्ज़ाम हो जाए तो सरकार का भी ये रहता है कि हम हमने एग्ज़ाम करवाया और वो थोड़ा अपना खुद का एक समय खींच सकती है, उनको पेमेंट थोड़ी देना होता है, लेकिन इनकी भर्ती करवाना, इनको पेमेंट देना तो एक बड़ी भारी बात है। लाइब्रेरियन की पोस्ट में चर्चा करूं तो सात सौ पोस्ट की चर्चा चल रही है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है, देखिए अभी बजट से पहले सरकार ने सुझाव मांगे थे और यहाँ पे लाइब्रेरियन में स्टाफिंग, स्टाफिंग पैटर्न के लिए काफ़ी कमेंट किए गए थे, तो हो सकता है स्कूलों में अगर स्टाफिंग पैटर्न को फॉलो किया जाए तो ये लाइब्रेरियन की पोस्ट जो है वो इस बार आपका जो अंदाज़ा है उससे कई गुना पोस्ट देखने को मिलेंगी। हर विद्यालय में यदि एक लाइब्रेरियन का पद सर्जित किया जाता है तो ये मान के चलिए दस हज़ार प्लस ये वैकेंसी आ सकती है, लेकिन सात सौ तो मान के चलिए, सात सौ से कम तो आएंगी नहीं। नई भर्ती का स्टेटस क्या है, पदों की मैंने चर्चा कर ली है। सबसे पहले मैं रीट को प्रीफर करता हूँ और होगी भी रीट, लेकिन सबसे पहले आप देखेंगे फर्स्ट ग्रेड के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, फर्स्ट ग्रेड के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं और फर्स्ट ग्रेड की पोस्ट भी अच्छी आएंगी। चर्चा करें बजट की, देखिए बजट आपका दस जुलाई को आ रहा है, दस जुलाई को, इकतीस जुलाई पारित होगा, तो ये मान के चलिए जुलाई का महीना तो आप इस विचार में निकाल देंगे कि यार बजट में घोषणा हो गई, अब भर्ती आएगी, और सरकार का ध्यान भी मतलब इसी में रहेगा कि हाँ यार एक महीना तो अपन का निकल गया।
और बजट में यदि घोषणा उम्मीदों के अनुरूप नहीं भी होती है तो भर्ती तो आएंगी, भर्ती तो आएंगी। तो ये मान के चलिए अगस्त और सितंबर, अगस्त और सितंबर, अक्टूबर भी ले सकते हैं, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, ये तीन महीने तो आप निकाल दीजिए। निकाय के चुनाव आ रहे हैं, पंचायती राज, आचार संहिता वगैरह वगैरह लगा के सरकार फिर से एक बार से ध्यान आकर्षित वहाँ रहेगा, है ना। तो ये तीन महीने, इन तीन महीनों में ये मान के चलिए आपका जो नोटिफिकेशन है वो कभी भी आ सकता है बजट में जितनी घोषणा हुई है उनको लेकर। एग्ज़ाम कब होगा? तो एग्ज़ाम तो देखिए 2025 से पहले पॉसिबल ही नहीं है, दो तीन महीने का टाइम तो दिया ही जाता है और बीच में ये चुनाव आ रहे हैं, तो ये मान के चलो आपका जनवरी के बाद ही होगा एग्ज़ाम। और दिसंबर तक नोटिफिकेशन नहीं आया है तो ये मान के चलिए ये वापस जुलाई चल रहा है और दो जुलाई 2025 भी आ सकता है, इसमें कोई दो राय नहीं है भर्तियों में। सेकंड ग्रेड हो चाहे वो फर्स्ट ग्रेड हो आपकी। पैटर्न की चर्चा करूं तो इस बार देखिए फर्स्ट ग्रेड का जो पैटर्न है, फर्स्ट ग्रेड का जो पैटर्न है उसमें आपको चेंजेस देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि देखिए फर्स्ट ग्रेड में आप मैनेजमेंट में देखेंगे तो वहाँ पे आपके नवाचार थे, नवाचार, और 3rdgrade में भी नवाचार हैं, इन दोनों में चेंजेस मिलेंगे। क्योंकि देखिए स्माइल का प्रोग्राम, अब स्माइल की चर्चा नहीं, वो लॉकडाउन के समय का एक प्रोग्राम था, तो वो चेंजेस होगा तो syllabus में चेंजेस हो रहा है। फर्स्ट ग्रेड के पेपर में, फर्स्ट पेपर में आपके मनोविज्ञान आएगी तो वो पूरा चेंजेस होगा। syllabus तो वही रहना है लगभग, लेकिन चेंजेस होगा, आपका एक नया syllabus आपको देखने को मिलेगा। बाकी रेट वगैरह उनमें कोई चेंजेस होगा नहीं। ये अपनी अपनी जो एग्ज़ाम को लेकर है वो चर्चा हो चुकी है। स्कूल व्याख्याता सेकंड ग्रेड इनके क्या पैटर्न है वो मैं पुराने वीडियो में साझा कर चुका हूँ, मोटा मोटी मैं आपको बता देता हूँ फिर से। हालांकि चाहे सेकंड ग्रेड हो चाहे फर्स्ट ग्रेड हो, आप तैयारी किसी एक की कर रहे हैं, और होता भी यही है कि एक की तैयारी करते हैं उसमें जी जान मेहनत लगाते हैं तो उसका रिजल्ट आपको देखने को मिलता है। दो तीन चीज़ों के साथ में तैयारी कर रहे हैं तो खुद को भी अंदाज़ा नहीं रहता कि यार अपन का syllabus कितना हुआ है, कितना रह गया है, कितना कवर करना है, कौन से टॉपिक में ज़्यादा समय लगाना है। ये चीज़ें तब होती हैं जब अपना टारगेट फिक्स नहीं होता। और मैं समझता हूँ इस पोजीशन पे हैं आप तो ये तो फिक्स है कि आप स्कूल व्याख्याता की कर रहे हैं या सेकंड ग्रेड की कर रहे हैं, ये अलग बात है कि एग्ज़ाम आप सारे दे रहे हैं। चालीस परसेंट का जो क्राइटेरिया है वो केवल स्कूल व्याख्याता में इस बार सेकंड ग्रेड में हटा दिया है और सेकंड ग्रेड में आपको दोनों में मिला के चालीस परसेंट लेके आने हैं। ये बड़ी अच्छी एक प्रकार से नई पहल है और एक नया मौका आप देख सकते हैं इसमें। पीछे पद भी खाली रह गए थे तो एक इसमें फर्स्ट पेपर में पिचहत्तर क्वेश्चन आते हैं, फर्स्ट ग्रेड में। सेकंड पेपर आपका सब्जेक्ट का डेढ़ सौ क्वेश्चन आते हैं। और इस बार जो पैटर्न चेंज हुआ है उस हिसाब से आप देख लीजिएगा, सेकंड पेपर में आपके सब्जेक्ट की जो कमांड है वो अच्छे से होनी चाहिए, क्योंकि वेटेज एक प्रकार से बढ़ जाएगा। syllabus देखें तो मोटा मोटी राजस्थान Gk है, इंडियन हिस्ट्री है, पॉलिटी है, इंडियन करंट का पोर्शन है, एजुकेशन मैनेजमेंट है, साइकोलॉजी है। बीस क्वेश्चन इनके भी आते हैं जिनमें पाँच question Hindi, English, reasoning, maths वगैरह वगैरह। ये सारा आप syllabus देखेंगे तो इसलिए आपको मिल जाएगा। सेकंड ग्रेड में वही पेपर फर्स्ट सौ प्रश्न आते हैं, सौ प्रश्न आते हैं दो सौ अंक के। और ये सेकंड पेपर वही आपका सब्जेक्ट का जिसमें आपके डेढ़ सौ प्रश्न आते हैं। फर्स्ट पेपर में आपके बीस क्वेश्चन मनोविज्ञान के भी आते हैं, चालीस अंक के। आज के इस वीडियो में इतना ही। उद्देश्य सिर्फ इतना ही था कि शॉर्ट में आपको सारी जानकारी एक साथ मिले, ऑथेंटिक मिले। चर्चा बार बार इस तरह की अपन नहीं करेंगे और मेरा भी उद्देश्य नहीं रहे कि मैं आपको रोज़ ये सूचना दूं कि आज इन्होंने ये कहा रीट को लेकर, आज इन्होंने सेकंड ग्रेड को लेकर ये कहा। थोड़े समझदार खुद भी बने, फालतू के इधर उधर वीडियो देखने की, रोज़ देखने की, अपना खुद का समय व्यर्थ करने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आजकल के एग्ज़ाम ही ऐसे हो गए हैं जिनमें आपको पूरा डेडिकेशन अपने खुद के syllabus जो है उस पर होना चाहिए। syllabus अच्छे से रिवीजन करें, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से एनालिसिस करें और देखेंगे पहले ये पूछा है तो इस बार ये पूछ सकते हैं। आज के इस वीडियो में इतना ही, फिर एक नई चर्चा के साथ आपसे रूबरू होंगे। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।